मैं भारत को भारती अताकी मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगावाई अब और एक बात पर आगे बाते हैं बंदर के लिए भी कर लेगे बंदर के काटने से आज तक तो कोई मरा ले दो लिया क्योंकि बंदर शाकाहरी जीव है उसके बॉड़ी में बिलकुल जहर नहीं और बंदर जो है ना आईडियल जीव माना जाता है सारे दुन में मैंने बंदर पर थोड़ा रिसर्च किया उसके काटने से तो कोई मर नहीं सकता एक बात दूसरा वो कभी किसी को हार्म पहुंचाता नहीं जब तक आप उसको कोई तकलीफ ना दे और उसके ब्लड के बारे में सारी दुनिया के वैग्यानिक है यह जानकर कि उसके ब्लड का जो आरच फेक्टर है वो दुनिया में आइडियल है इसका मतलब समझते सरल भाशा में समझाता हूं बंदर को कभी भी डायविटीज नहीं हो सकती बंदर को हर्ट अटेक नहीं आसकता बंदर को काडिय करेस्ट नहीं हो सकता बंदर को ब्रेन हैमरेज नहीं हो सकता और इतनी सारी सीरियस बीमारियों के बाद कैंसर तो कभी नहीं हो सकता उसका बलड ऐसा है भगवान ने उसको बलड दिया है ऐसा आप इसको उल्टा भी कह सकते हैं तो बंदर के बारे में बिलकुल एशोर रहिए आप बिलकुल मत गवराईए बिलकुल मत डरिये वो थोड़ा आपको चिड़ा जरूर सकता है और उसको कुछ भूक भूक लगी है तो चिदमीन के खा सकता है इससे जादा वो कुछ जादा तकलिफ नहीं करता